प्रश्न संख्या छः, संख्याओं के प्रत्येक युग्म के बीच में एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या प्रविष्ट कीजिए। तो प्रश्न छः का पहला है माइनस तीन बटा पाँच और एक बटा तीन। तो इसका हल में हम लिखेंगे माइनस तीन बटा पाँच और एक बटा तीन के बीच एक परिमेय संख्या बराबर क्या हो जाएगा, माइनस तीन बटा पाँच जोड़ एक बटा तीन। देखिए दोनों को जोड़ करके और दो से भाग दे देना है, ठीक है, दोनों को जोड़ करके दो से भाग दे देना है। तो इसके बीच में एक परिमेय संख्या निकल जाएगा, तो हो जाएगा देखिए पाँच और तीन का लघुत्तम पंद्रह, तो पाँच तिया पंद्रह, तीन तिहाई माइनस नौ, माइनस तीन गुने तीन माइनस नौ प्लस तीन पचे पंद्रह, तो पाँच गुने एक पाँच, भागा दो है तो गुना एक बटा दो हम लिख सकते हैं। तो माइनस नौ प्लस पाँच कितना हो गया, माइनस चार बटा पंद्रह गुना एक बटा दो, तो कितना आ गया देखिए माइनस चार बटा पंद्रह दूनी तीस, माइनस चार बटा तीस आ गया। दो से काट देंगे, दो दूना चार, पंद्रह दूना तीस, यानी माइनस दो बटा पंद्रह आ चुका है इसका। इसके बीच में एक परिमेय संख्या कितना आ गया है, माइनस दो बटा पंद्रह। तो ये तो आ गया एक परिमेय संख्या। अब कह रहा है कि एक अपरिमेय संख्या भी निकालना है, तो अब लिखेंगे माइनस तीन बटा पाँच और एक बटा तीन के बीच एक अपरिमेय संख्या बराबर, तो माइनस तीन बटा पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, शून्य दस माइनस शून्य दशमलव छः। देखिए पाँच से भाग देंगे तो माइनस शून्य दशमलव छः हो जाएगा। और एक बटा तीन को क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं शून्य दशमलव तीन, और तीन के ऊपर देखिए दंड दे देंगे क्योंकि तीन बार बार रिपीट होगा, बार बार पुनरावृत्त होगा, ठीक है, क्योंकि तीन से एक में भाग देने पे देखिए बार बार तीन तिहाई नौ, एक बचते आ जाएगा तो फिर से तीन से लगाएंगे, यानी तीन बार बार रिपीट होगा यहाँ पे। तो माइनस तीन बटा पाँच बराबर क्या आ गया, माइनस शून्य दशमलव छः, और एक बटा तीन आ गया शून्य दशमलव तीन। तो इसके बीच में देखिए, इसके बीच में अनंत अपरिमेय संख्या हो सकता है, तो बस हमें कुछ भी लिख देना है इसके बीच में। तो देखिए, तो लिखेंगे अतः एक अपरिमेय संख्या बराबर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पे माइनस शून्य दशमलव छः है और यहाँ पे शून्य दशमलव तीन है, ठीक है। तो शून्य दशमलव तीन देखिए प्लस में है, यहाँ पे माइनस में है, तो इसके बीच में आ जाएगा क्या, शून्य दशमलव, देखिए यहाँ पे शून्य दशमलव तीन है, यहाँ पे माइनस शून्य दशमलव छः है, तो देखिए तीन के पहले क्या होता है दो, यानी शून्य दशमलव दो भी इसके बीच में ही आएगा या शून्य दशमलव एक भी आएगा। तो देखिए हम लिख देंगे यहाँ पे शून्य दशमलव दो, फिर शून्य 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 दो, फिर देखिए इस तरह से बढ़ाते जाएंगे दो, फिर देखिए यहाँ चार शून्य आया तो यहाँ पे इस तरह से कुछ भी हम लिख सकते हैं इसके बीच में, शून्य दशमलव शून्य एक शून्य शून्य एक शून्य शून्य कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। शून्य दशमलव तीन और माइनस शून्य दशमलव छः के बीच में अनंत अपरिमेय संख्याएं हैं, तो कोई भी हम लिखेंगे तो सब सही होगा, ठीक है। तो इसमें देखिए हम क्या लिख दिए, शून्य दशमलव दो शून्य शून्य दो शून्य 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 दो शून्य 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 दो शून्य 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 दो, इस तरह से हम देखिए बस डॉट डॉट दे देंगे, क्योंकि इसमें देखिए कोई भी चीज़ रिपीट नहीं हो रहा है, कोई भी अंक, और अशांत भी है, तो ये क्या हुआ अपरिमेय संख्या। तो इसके बीच में, इन दोनों के बीच में क्या है, अनंत अपरिमेय संख्याएं हैं, तो हम कुछ भी लिख देंगे, ठीक है। शून्य दशमलव एक भी लिख सकते हैं, शून्य शून्य एक शून्य शून्य इस तरह करके, या शून्य दशमलव शून्य एक शून्य शून्य एक ऐसे करके, ठीक है। तो सब सही होगा, बस इसके बीच में रहना चाहिए, नहीं कि शून्य दशमलव चार लिख दिए क्योंकि तीन के बाद नहीं आना चाहिए, तीन के पहले, और माइनस शून्य दशमलव छः से छोटा नहीं होना चाहिए, यानी इन दोनों के बीच में ही रहना चाहिए, कुछ भी हम लिख सकते हैं। तो इस तरह से इसको हल कर लेंगे। दूसरा शून्य और शून्य दशमलव एक, तो दूसरा में है शून्य और शून्य दशमलव एक के बीच में एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या निकालना है। तो हम लिखेंगे इसका हल। देखिए शून्य और शून्य दशमलव एक के बीच एक एक परिमेय संख्या बराबर क्या हो जाएगा, तो शून्य जोड़ शून्य दशमलव एक जोड़ करके और दो से भाग दे देंगे। ठीक है, इन दोनों को जोड़ करके दो से भाग दे दें दे देंगे तो इसके बीच में एक परिमेय संख्या निकल जाएगा। जैसे मान लीजिए देखिए तीन और पाँच के बीच में क्या आता है, तो तीन प्लस पाँच बटा दो करेंगे तो पाँच तीन आठ, आठ बटा दो यानी चार आ जाएगा। देखिए तीन और पाँच के बीच में चार, तो उसी तरह यहाँ पे शून्य और शून्य दशमलव एक को जोड़ करके दो से भाग दे देंगे तो यह आ जाएगा। देखिए शून्य प्लस शून्य दशमलव एक, शून्य दशमलव एक बटा दो हो गया, यानी इसको लिख सकते हैं हम दशमलव, देखिए तो एक बटा दो गुना दस हो जाएगा, क्योंकि दशमलव हटाएंगे तो एक बटा दस होगा, तो दो के साथ गुना हो जाएगा, यानी एक बटा कितना हो गया बीस। तो इसको भाग देंगे, देखिए बीस से इसको भाग देंगे तो शून्य दशमलव दशमलव देंगे तो एक शून्य आएगा, फिर एक शून्य देंगे तो सौ हो जाएगा, यानी बीस पच्चीस सौ, कितना आ गया शून्य दशमलव शून्य पाँच। तो शून्य और शून्य दशमलव एक के बीच में एक परिमेय संख्या निकल चुका है, कितना शून्य दशमलव शून्य पाँच। ठीक है, अब हमें अपरिमेय संख्या निकालना है। तो देखिए हम लिखेंगे चूंकि चूंकि शून्य को हम शून्य ही लिख सकते हैं, शून्य बराबर शून्य, ठीक है, और शून्य दशमलव एक बराबर हम लिख सकते हैं शून्य दशमलव एक शून्य। देखिए शून्य तो शून्य ही रह जाएगा, लेकिन शून्य दशमलव एक को हम शून्य दशमलव एक शून्य लिख सकते हैं, क्योंकि दशमलव के बाद अगर हम कितना भी शून्य दें तो रहेगा ये शून्य दशमलव एक ही। ठीक है, तो शून्य और शून्य दशमलव एक शून्य के बीच में एक अपरिमेय संख्या, तो लिखेंगे अतः शून्य और शून्य दशमलव एक शून्य के बीच एक अपरिमेय संख्या बराबर क्या हो जाएगा, देखिए शून्य और शून्य दशमलव एक शून्य, तो इसके बीच में यानी शून्य दशमलव मान लीजिए दस है, तो इसके बीच में शून्य दशमलव शून्य नौ, शून्य दशमलव शून्य आठ, शून्य दशमलव शून्य सात, शून्य दशमलव शून्य छः, शून्य दशमलव शून्य पाँच, शून्य दशमलव शून्य चार, कुछ भी हम लिख सकते हैं। तो मान लीजिए हम लिखते हैं यहाँ पे शून्य दशमलव शून्य सात, ठीक है। ये भी देखिए इन दोनों के बीच में ही है, क्योंकि यहाँ पे दस है तो सात तो जरूर होगा इन दोनों के बीच में, शून्य और दस के बीच में, यानी शून्य और शून्य दशमलव एक शून्य के बीच में शून्य सात तो जरूर होगा, शून्य दशमलव शून्य सात। तो अब देखिए, तो उसके बाद हम सात, फिर देखिए सात, ऐसे देखिए बढ़ाते जाएंगे तो ये अपरिमेय संख्या हुआ जो कि पुनरावृत्त भी नहीं हो रहा है और अशांत भी है, ठीक है। तो शून्य को तो देखिए इसीलिए हम इसको लिखे थे, शून्य को तो बस शून्य ही लिख सकते हैं, या या शून्य दशमलव शून्य भी लिख सकते हैं इसको, ठीक है। देखिए शून्य को शून्य दशमलव शून्य भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि शून्य दशमलव शून्य भी शून्य ही आ जाएगा, शून्य बटा दस शून्य ही होगा। तो देखिए शून्य को हम शून्य दशमलव शून्य भी लिख सकते हैं और शून्य दशमलव एक को लिख सकते हैं शून्य दशमलव एक शून्य, क्योंकि दशमलव के बाद हम कितना भी शून्य दें कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए अब शून्य दशमलव मान लीजिए यहाँ पे हम लिख देते हैं ताकि ज़्यादा समझ में आए, शून्य दशमलव शून्य और शून्य दशमलव एक शून्य के बीच में शून्य दशमलव शून्य सात तो जरूर होगा, क्योंकि शून्य दशमलव शून्य है, यहाँ पे शून्य दशमलव एक शून्य है, तो सात, शून्य दशमलव शून्य सात, शून्य दशमलव शून्य आठ, ये सब तो जरूर होगा। जैसे इसका उत्तर में दिया है किताब में शून्य दशमलव शून्य पाँच, तो आप कुछ भी लिख सकते हैं, शून्य दशमलव शून्य छः भी, क्योंकि इन दोनों के बीच में अनंत अपरिमेय संख्याएं हैं, ठीक है। तो इसमें से हम कुछ भी लिख सकते हैं, सब सही होगा, ये नहीं कि सिर्फ किताब का ही आंसर सही होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको हल कर लेंगे। प्रश्न दूसरा।